Hello friends, welcome to my channel. Friends, YouTube पे वीडियो अपलोड करने का तरीका तो सभी को पता है, लेकिन सही तरीका केवल कुछ ही लोगों को पता है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको YouTube पे वीडियो अपलोड करने का बिल्कुल सही तरीका बताऊंगा, जिससे कि आपका चैनल धीरे-धीरे Grow भी होगा। बट आगे बढ़ने से पहले रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप चैनल पे नए हैं तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपने कंप्यूटर डेस्कटॉप पे दो फाइल्स यहाँ पे सेव करके रखे हैं और एक फाइल है वीडियो फाइल जिसे कि हम अपने चैनल पे अपलोड करेंगे और एक फाइल है Thumbnail, ठीक है, जो Thumbnail हमने बनाया है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है कि आपको अपने वीडियो फाइल पे राइट क्लिक करना है और यहाँ से रीनेम ऑप्शन पे क्लिक करना है और इस फाइल नेम को आपको चेंज कर देना है और नाम आपको वही रखना है जो कि आप टाइटल में रखने वाले हैं, मतलब कि वीडियो का टाइटल और इस फाइल का नेम सेम होना चाहिए, ठीक है। तो ये मैंने यहाँ पे कर दिया। अब आपको क्या करना है कि Thumbnail वाले फाइल पे भी राइट क्लिक करना है और रीनेम ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसके नाम को भी आपको बिल्कुल टाइटल जैसा ही रख देना है, ठीक है। तो वही नाम हम यहाँ पे भी टाइप कर देते हैं। तो नाम जो कि हमने फ्रेंड्स अपने वीडियो टाइटल के लिए रखा है वो है how to speed up Windows ten. तो देखिए मैंने दोनों फाइल का नाम एक ही रख दिया है। अब आपको वीडियो फाइल पे राइट क्लिक करना है और प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन पे क्लिक करना है। प्रॉपर्टीज़ ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको ऊपर से थर्ड टैब पे जाना है जो है डिटेल्स। डिटेल्स पे जाने के बाद आपको टाइटल के राइट साइड में आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप राइट साइड में क्लिक करेंगे तो यहाँ एक बॉक्स ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आपको फिर से वही टाइटल टाइप कर देना है। आप चाहे तो एक सब टाइटल भी नीचे टाइप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने टाइटल यहाँ पे टाइप कर दिया है। उसके बाद रेटिंग आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे आप फाइव स्टार्स पे क्लिक कर दीजिए और उसके बाद फाइनली आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। तो ये सारे सेटिंग्स अप्लाई हो जाएंगे कुछ ही देर में और उसके बाद आपको ओके पे क्लिक कर देना है। ओके बटन पे क्लिक करने के बाद आपका जो फाइल है वो वो सेव हो जाएगा। अब आपको अपने YouTube अकाउंट पे लॉगिन कर लेना है और यहाँ पे अपने लोगो पे क्लिक करने के बाद योर चैनल पे चले जाना है। योर चैनल पे जाने के बाद आपको इस वीडियो आइकॉन पे क्लिक करना है। वीडियो आइकॉन पे क्लिक करने के बाद आपको upload video पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप upload video पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने अपलोड वीडियोज़ बॉक्स ओपन हो जाएगा। यहाँ से आपको सिलेक्ट फाइल्स इस बटन पे क्लिक करके अपने फाइल को सिलेक्ट कर लेना है, मतलब कि जो भी फाइल आप अपलोड करने वाले हैं उस फाइल को आपको सिलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से हम जा करके अपने वीडियो फाइल को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको ओपन बटन पे क्लिक करना है और आपका जो फाइल है वो अपलोड होना शुरू हो जाएगा। अब जो भी टाइटल आपने रखा था, मतलब जो भी फाइल नेम आपने रखा था, वो देखिए यहाँ पे आपको सेम उसी तरह से दिखेगा टाइटल में भी। आप चाहे तो यहाँ पे एक और टाइटल टाइटल को आप थोड़ा सा और बड़ा भी रख सकते हैं, कुछ और यहाँ टाइप कर सकते हैं। अब डिस्क्रिप्शन हम यहाँ पे डालेंगे फ्रेंड्स, तो डिस्क्रिप्शन देखिए मैंने ऑलरेडी सेव करके रखा है वर्ड पैड में, तो इसे मैं यहाँ से कॉपी कर लूँगा, ठीक है, और यहाँ पे जा करके मैं इसे पेस्ट कर दूंगा। एक चीज़ और मैं आपको बताना चाहता हूँ फ्रेंड्स कि देखिए डिस्क्रिप्शन में आप ऊपर के एक या दो लाइन में कुछ कीवर्ड्स भी ऐड कर सकते हैं, ठीक है। उससे क्या होगा कि आपका वीडियो रैंक करेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डिस्क्रिप्शन हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया है, इसे आप एडिट कर लें थोड़ा सा। और उसके बाद नीचे आप हैशटैग्स भी लगा सकते हैं। हैशटैग्स लगाने के लिए फ्रेंड्स इसमें क्या करना होगा कि आपको हैश की प्रेस करना होगा अपने कीबोर्ड में, और उसके बाद जो भी आप हैशटैग लगाना चाहते हैं वो आप यहाँ पे टेक्स्ट टाइप कर दीजिए। और अगर सपोज दो वर्ड्स हैं तो आपको स्पेस नहीं देना है यहाँ पे, ये ध्यान रखिए, ठीक है। यहाँ पे बिना स्पेस के आपको टाइप करना है। जब एक हैशटैग आपका कंप्लीट हो जाए तो उसके बाद आपको स्पेस देना है और फिर से हैशटैग टाइप करके उसके बाद आपको फिर से वो वर्ड टाइप करना है, ठीक है। तो इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पे दो हैशटैग्स लगा दिए हैं। और सबसे पहले आपको एक चीज़ रख, एक ध्यान में रखना है कि सबसे पहला हैशटैग आप अपने चैनल का नाम रखिए। तो यहाँ पे देखिए हैशटैग Qualifiedtech मैंने पहला हैशटैग रख दिया है, ठीक है। तो ये हमारा हैशटैग्स कंप्लीट हो गया। आप दो तीन चार हैशटैग्स लगा सकते हैं। उसके बाद Thumbnail पे क्लिक करना है और यहाँ से आपको Thumbnail को चूज़ कर लेना है। तो मैंने Thumbnail ऑलरेडी डिज़ाइन करके रखा है, ठीक है। तो इस पर मैंने क्लिक करके ओपन बटन पे क्लिक कर दिया। उसके बाद यहाँ पे आप देख लीजिए, अगर आपका वीडियो जो है वो किड्स के लिए है तो आप येस कीजिए, येस ऑप्शन पे क्लिक कीजिए या फिर नो पे क्लिक कीजिए। अब यहाँ नीचे में टैग्स ऑप्शन है, ये सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन है। तो आपको टैग्स यहाँ पे ऐड करने हैं। टैग्स के लिए मैंने एक वीडियो बना के रखा है कि कहाँ से आप टैग्स फाइंड कर सकते हैं। तो सबसे पहला टैग आप अपने चैनल का नाम रख दीजिए, ठीक है। तो मैंने अपने चैनल का जो नाम जो है Qualifiedtech, वो पहला टैग रखा है। उसके बाद मैंने उसे थोड़ा सा इंटरचेंज कर दिया, मतलब कि सेकंड जो टैग है वो Techqualified रख दिया, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना है कि आप टैग्स को कहीं वर्ड पैड में आप सेव एक जगह टाइप करके रख लीजिए। तो देखिए मैंने कुछ इस तरह से टैग्स यहाँ पे टाइप करके ऑलरेडी रखे हुए हैं और हर टैग के बाद मैंने एक कॉमा लगाया हुआ है। तो देखिए कुछ इस तरह से जब मैंने कॉपी पेस्ट किया तो वो सारे टैग्स यहाँ पे आ गए। तो यहाँ पे 500 लेटर्स का एक लिमिट है, मतलब कि जो भी आप यहाँ पे टैग्स डालेंगे वो मिनिमम 500 लेटर्स के ही होने चाहिए। सॉरी मिनिमम नहीं, मैक्सिमम 500 लेटर्स होने चाहिए। तो यहाँ पे मैंने ज़्यादा टैग्स नहीं लगाए हैं, बट आप यहाँ ज़्यादा से ज़्यादा टैग्स लगाएं और टैग्स आप प्रॉपरली आप रिसर्च कर सकते हैं। टैग्स के लिए भी मैंने एक वीडियो बनाया, वो जा करके आप देख सकते हैं। उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ देखिए दो ऑप्शंस आएंगे, ऐड एंड एंड स्क्रीन। तो एंड स्क्रीन अगर आप लगाना चाहते हैं तो आप लगा दीजिए यहाँ से ऐड पे क्लिक करके। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप एंड स्क्रीन ज़रूर लगाएं, क्योंकि एंड स्क्रीन लगाने से आपको आपके अदर वीडियोस को भी अच्छा खासा व्यू मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक एंड स्क्रीन में एक वीडियो लगाया, ठीक है, मोस्ट रिसेंट वीडियो, और उसके बाद फिर बेस्ट फॉर व्यूअर मैंने दो वीडियोस यहाँ पे लगा दिए। आप चाहे तो इसमें और भी वीडियोस लगा सकते हैं, अपने चैनल के लिए एक सब्सक्रिप्शन लिंक भी दे सकते हैं। उसके बाद फाइनली आपको सेव बटन पे क्लिक करना है सेव बटन के पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे ऐड कार्ड्स में भी आप कार्ड्स ऐड कर सकते हैं, बट मैंने इसे ऐसे ही छोड़ दिया, बट आप इसे ज़रूर ऐड करें। उसके बाद फाइनली आपको यहाँ पब्लिक ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद पब्लिश पे क्लिक जैसे ही करेंगे तो आपका जो वीडियो है वो पब्लिश हो जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहला चीज़ आपको ये ध्यान में रखना है फ्रेंड्स कि आप जो भी वीडियो अपलोड कर रहे हैं उस वीडियो के फाइल नेम को चेंज कर दें, Thumbnail के भी फाइल नेम को चेंज कर दें और टाइटल और डिस्क्रिप्शन में आप ज़रूर से ज़रूर कीवर्ड्स यूज़ करें। ठीक है, और टैग्स भी आप प्रॉपरली रिसर्च करके ही लगाएं। तो यही वो सही तरीका है फ्रेंड्स YouTube पे वीडियो अपलोड करने का। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कृपया हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much friends for watching this video.